ये व्यवस्था नहीं है।
देखिए, स्वास्थ्य की जो बिहार में हालात है वो तो जगजाहिर है। निश्चित रूप से माननीय तेजस्वी यादव जी ने जो कहा वो हम लोग बहुत पहले से कहते आए हैं। चमकी बुखार में कितने बच्चों की मृत्यु हो जाती है हम सब लोगों ने देखा है। हम लोग की पार्टी राष्ट्रीय लोक समता पार्टी एक ऐसी पार्टी थी चमकी बुखार के दौरान आपको याद होगा कि हम लोग मुजफ्फरपुर से पद यात्रा पे निकले थे, अवेयरनेस के लिए निकले थे। तो निश्चित रूप से सरकारी जो व्यवस्था है, स्वास्थ्य व्यवस्था है, तो कुछ है ही नहीं, लेकिन उसी सिस्टम में रह के ही हम सब लोग को करना पड़ेगा। अब तो ये सरकार जो है एनडीए की सरकार की उल्टी गिनती स्टार्ट है। अब तो जब उल्टी गिनती जब स्टार्ट है तो इनसे बहुत ज़्यादा आशा भी नहीं कर सकते हैं। अब तो 2020 में जनता जनार्दन जिसकी जिसकी सरकार बनाएगी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि जो स्वास्थ्य व्यवस्था है, शिक्षा व्यवस्था है, सबको दुरुस्त करने का काम करें। जो महागठबंधन हर तरह के मुद्दे को उठाती है उस मुद्दे को जो है निश्चित रूप से जैसे क्रियान्वयन करने का काम जो है नई सरकार करेगी।
महागठबंधन में जो भी सहयोगी पार्टी है उनका कहना है कि कोऑर्डिनेशन कमेटी की गठन हो, उसके बाद मुख्यमंत्री तय हो।
सही बात है। देखिए, जब महागठबंधन या गठबंधन एक परिवार के तरह होता है, परिवार में जिस तरह सामूहिक निर्णय लिया जाता है, नेता जो है या जो घर का परिवार का मुखिया होता है सबसे विचार विमर्श करके कोई निर्णय लेते हैं, उसी तरह गठबंधन में होता है। तो गठबंधन में जब स्वाभाविक है चार पांच घटक दल हो तो सबके सहमति से ही कोई काम होनी चाहिए। चाहे मुख्यमंत्री पद का दावेदार कौन होगा, किसके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा, ये तमाम ऐसे मुद्दे हैं जहां जब तक घटक दल बैठेंगे नहीं, कोऑर्डिनेशन कमेटी नहीं बनेगी, तब तक जो है उसका फैसला ही नहीं हो सकता है। एक दल कुछ भी अनाउंस कर दे उससे तो पूरे गठबंधन एक्सेप्ट नहीं करेगा और आप उसको जो है सो फोर्सफुली एक्सेप्ट भी नहीं करा सकते हो। इसीलिए गठबंधन में जो कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने की बात हुई, जो माननीय UpendraKushwaha जी ने कल कहा, वो गठबंधन धर्म को पालन करते हुए उन्होंने कहा है कि कोऑर्डिनेशन कमेटी बने, कोऑर्डिनेशन कमेटी डिसाइड करे कि मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा, किसके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा और बिहार का विकास प्राथमिकता होनी चाहिए। देखिए, सत्ता जो है, सत्ता में सिर्फ बैठना, अगर आ जाएंगे उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, लेकिन बिहार की जनता जिन समस्याओं से जूझ रही है उस समस्याओं का निदान कैसे हो, उस पर जैसे फोकस रखना चाहिए।
कल पप्पू यादव ने कहा कि शिक्षक जिस प्रकार से रोड पे उतरे हुए हैं, बाल मुंडा करके प्रदर्शन कर रहे हैं, अगर उनकी मांग नहीं मानी गई तो हम रोड पे रोड पे बस नहीं चलने देंगे, ट्रेन परिचालन बंद कर दें, बिहार को पूरी तरीके से बंद कर देंगे।
देखिए, जो बिहार में जो शिक्षा की स्थिति है, मैं बोला ना कि ये जो सरकार है शिक्षा विरोधी सरकार है, शिक्षक विरोधी सरकार है, युवा विरोधी सरकार है। शिक्षा व्यवस्था तो बिहार में खत्म कर दिया नीतीश जी ने, एक सोची समझी साजिश के तहत पूरे बिहार की शिक्षा व्यवस्था को खत्म कर दिया। अभी जैसे देखिए गाइडलाइंस आया था, रिपोर्ट आया था नीति आयोग का, इसको हम लोग कहते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, उसमें बिहार की शिक्षा व्यवस्था के बारे में कहा गया सबसे निचले पायदान पर रखा गया है। तो सरकार ने तो न पर्यावरण के क्षेत्र में काम किया, न शिक्षा के क्षेत्र में काम किया, न रोजगार सृजन का काम किया। तमाम मुद्दे पे सरकार जो है सो पूरी तरह जैसे विफल है। अब जहां तक शिक्षकों का जो स्ट्राइक है, शिक्षकों की मांग जायज है। आप बताइए कि अगर दो पार्टी का एमएलए हो, एक एमएलए की सैलरी अगर एक लाख हो और दूसरे एमएलए की सैलरी बीस हज़ार हो तो कहाँ से आप जस्टिफाई कर सकते हैं? संविधान में भी कहा गया है समान काम के लिए समान वेतन की बात कही गई है। अगर एक ही शिक्षक एक शिक्षक को बीस हज़ार और एक शिक्षक को अस्सी हज़ार देंगे तो स्वाभाविक है कहाँ से जैसो पढ़ा पाएंगे। इसलिए शिक्षकों की मांग जायज है, सरकार को मांगनी चाहिए और नहीं सरकार मांगेगी तो शिक्षक समुदाय जो है सो निश्चित रूप से इनको सबक सिखाने का काम 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव में करेगा।
तो ये थे हमारे साथ Madhav Anand जी, जिनका साफ शब्दों में कहना है कि नीतीश सरकार जो है वो शिक्षक विरोधी है, शिक्षक की मांग जो है वो जायज़ है और उनकी मांग जो है वो माननी चाहिए। दिल्ली से the HD news के लिए अमित चौधरी की रिपोर्ट।